मैं भूपेंद्र सिंह बॉबी प्रधान हिमाचल प्रदेश सचिवालय कर्मचारी सेवाएँ संगठन का अपनी टीम के साथ आपका सबसे पहले तो आभारी हूँ कि आपने चर्चा की शुरुआत की है। एग्जैक्टली जो चाहे सचिवालय का कर्मचारी हो या पूरे स्टेट का कर्मचारी हो, पिछले सोलह वर्षों से इन संशोधन वेतनमान के संशोधन का वेट कर रहा था और हमें ये अपेक्षा थी और इसी वजह से सचिवालय के जो संगठन है सबसे अपना, अपनी लेट प्रतिक्रिया इसलिए दे रहा है क्योंकि हमने ना हवा हवाई बात आपको नहीं बतानी थी। हम हम पहला, पहले चाह रहे थे कि जो पंजाब गवर्नमेंट ने पंजाब पे कमीशन के हिसाब से अपनी जो रिकमेंडेशन को मानते हुए जो पे रूल रिवाइज किए थे सितंबर 2021 में, तो हमें ये लग रहा था कि हिमाचल सरकार उसको इन टोटो फॉलो करेगी और ओबियसली वहाँ पर कई एजिटेशंस के बाद जो पे रूल्स नोटिफाई हुए तो हमें कम से कम छनी हुई चीज़ें प्राप्त होगी। परंतु जैसे ही 3 जनवरी 2022 को ये नए जो हमारे रिवाइज पे रूल्स नोटिफाई हुए तो सचिवालय के साथ साथ पूरे स्टेट के कर्मचारियों को काफ़ी निराशा हाथ लगी, क्योंकि पंजाब जो गवर्नमेंट ने पंजाब पे कमीशन के रिकमेंडेशन को जिस हिसाब से फॉलो किया था, जिस हिसाब से अडॉप्ट करते हुए उसको नोटिफाई किया था, हमारी गवर्नमेंट जो है उसको पूरी तरह से इन टोटो नोटिफाई करने में थोड़ी सी नाकाम रही। और इससे जो हमारे जो फीडर कैडर है, सचिवालय की अगर आप बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो फीडर कैडर है मिनिस्ट्रियल स्टाफ में क्लरिकल रहता है और पीएसपीए में हमारे स्टेनोग्राफर रहते हैं और क्लास फोर की जो हमारी पोस्टें हैं, तो सबसे ज्यादा लॉस इनको हो रहा है। क्यों? क्योंकि क्लास थ्री पोस्टें हैं और जिसका कि आप सभी को विदित है, पे स्केल रहता है दस हजार तीन सौ से उनतालीस हजार एक सौ का, और जो अभी रिवाइज पे स्केल के हिसाब से जो मैट्रिक्स फिक्स किया गया है, जो सेल फिक्स किया गया है, जो लेवल फिक्स किया गया है, वो इन तीनों कैडर, इन तीनों जो आपके पोस्टों के लिए वो किया है उनसठ सौ दस और बीस हजार दो सौ का। मीनिंग there bye कि 2012 में तो पिछले दी देन फाइनेंस डिपार्टमेंट ने गलती की थी कि 2012 में जो है दो साल का राइडर लगा दिया गया था फीडर कैडर की पोस्टों में कि हाँ जी दो साल, दो साल के बाद इनको जो इनका डिजर्विंग स्केल है वो दिया जाएगा। अब इस पे स्केल में जो समस्या आई हुई है वो ये, ये समस्या आ गई है कि इनको दस हजार तीन सौ से लेकर उनतालीस हजार एक सौ के स्केल वाले हमारे जो क्लर्क्स हैं, हमारे स्टेनोग्राफर्स हैं, उनको जो है उनसठ सौ दस और बीस हजार दो सौ के ये आपके मैट्रिक्स लेवल में फिक्स किया गया है। इससे क्या आ, समस्या आई हुई है वो ये कि उनसठ सौ दस के ये सेल में जाएँगे और अगले प्रमोशन, अगला प्रमोशन जो हमारा चैनल रहता है, प्रमोशनल चैनल रहता है, वो वरिष्ठ सहायक का या फिर स्टेनो के मामले में सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर्स का। तो वो सात साल के बाद जो है, सात साल तक लगभग लगातार हर साल एक लाख से सवा लाख का नुकसान इनको होने वाला है। तो एक ये विसंगति है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा, जो पुराने स्केल थे उसमें जैसे कि आप भी बार बार रिपोर्टिंग करते रहे हुए हैं कि जो 2012 में हाइक्स मिली, वो कोई गलती करना नहीं बोलेंगे हम उसको, वो जो है 2009 में जो स्केल्स आपके इशू हुए थे उन में छोड़ी हुई खामियों को पूरा किया गया था उसको। और उस टाइम भी कोई सेक्रेटरी रहे होंगे, दी then ACS थे, और यही फाइनेंस का हमारा स्टाफ था। तो आप आप मान सकते हैं ये कि 2006 के जो स्केल ड्यू थे वो 2009 में दिए गए, और 2012 में जब कुछ कैटेगरीज को हाइक करके दिया गया था तो उसको गलती करना नहीं बोलते हैं, उसको हम बोल रहे हैं कि पुराने जो स्केल इशू हुए उसमें कुछ विसंगतियां रही थी, उनको हाइक करके दिया गया। और आज के डेट में इवन छह साल के बाद हम ये बोल रहे हैं कि नहीं जी, उस टाइम जो है थोड़ी गलतियां रह गई थी। तो ये बड़ी अचंभित करने वाली बात है। हमारा तो क्लियर कट ये डिमांड है कि उस टाइम जो आपके 2012 में जो जिस लेवल पे फिक्स हो रहे थे उनको 2012 से ही कंसीडर किया जाना चाहिए, बजाय उनको 2009 में ले जाने के। तो ये इस विसंगति की वजह से भी हमारे सचिवालय कैडर में जूनियर असिस्टेंट, सीनियर असिस्टेंट और सुपरिटेंडेंट एक्स कैडर, ये पोस्टें कुछ ऐसी हैं जिनमें कि विसंगतियां आ रही हैं। 4800 ग्रेड पे जो है वो 4400 की बजाय 3800 में जा रहा है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। अदरवाइज बिल्कुल सिंपल है, मैं आपको बताना चाहूंगा जो पे मैट्रिक्स है वो बिल्कुल सिंपल है कि आप जिस पे स्केल में हैं, जिस पे बैंड में है, उसके लोअर पे जो है आपको इनिशियल फिक्स करना चाहिए और वही ग्रेड पे उसी स्केल में दिया जाना चाहिए। इस बारे में हम पूरी एसोसिएशन जो है माननीय मुख्य सचिव महोदय से मिल चुके हैं और उन विसंगतियों को पॉइंट आउट करते हुए हम माननीय मुख्य सचिव महोदय से मिल चुके हैं और शीघ्र अतिशीघ्र हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय से भी मिलेंगे। अब क्योंकि ये थोड़ा हेफाजार्ड मैनर में इन रूल्स को जारी किया गया है तो जो इसमें जो खामियां थी वो रह रह कर आ रही है, तो हमने एक डिटेल रिप्रेजेंटेशन बनाया हुआ है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि इन विसंगतियों को माननीय मुख्यमंत्री महोदय, माननीय मुख्य सचिव महोदय और माननीय एसीएस फाइनेंस जो कि अभी कोविड की वजह से अभी प्रेजेंट नहीं है, तो वो जो है इनको दूर करेंगे और शीघ्र अति शीघ्र इसका निवारण करेंगे। इसके साथ ही साथ हम ये भी चाहेंगे कि जो सेक्रेटेरिएट पे पंजाब गवर्नमेंट ने दुगना किया हुआ है, बाकायदा नोटिफिकेशन इसी हम संगठन ने हमने जो है गवर्नमेंट को दिया हुआ है, तो हम पूरी उम्मीद करेंगे कि फरवरी में जो है वो सेक्रेटेरिएट पे के मामले में भी नोटिफिकेशन जारी हो जानी चाहिए।
तो आपको क्या लगता है कि जो पे कमीशन की नोटिफिकेशन की गई है वो जल्दबाजी में हुई, पूरा स्टडी नहीं किया गया, जो पे मैट्रिक्स बननी थी या आजकल फिक्सेशन का भी दौर चला है?
इस मामले में मैं आपको थोड़ा सा ये पूर्व में ले जाना चाहूंगा। समस्या कहाँ से हुई? समस्या ये हुई कि पंजाब में जब पहले पे, पे रूल्स नोटिफाई किए गए तो तीन ऑप्शंस के साथ पे रूल्स नोटिफाई किए गए थे। पहला ऑप्शन था कि फैक्टर 2.59 का लगाया जाए, दूसरा ऑप्शन था 2.25 का लगाया जाए, और तीसरा ऑप्शन था कि 2015 में जो है 113 परसेंट डीए पर 15 परसेंट के इन्हेंसमेंट को देते हुए जो है ये बेनिफिट दिया जाए। इसमें भी मैं आपको टेक्निकलिटी बताना चाहूँगा कि ये जो तीन फैक्टर हैं किन किन को लागू होते हैं या किन किन के लिए बेनिफिशियरी है, जो टेक्निकलिटी है इसकी फाइनेंस के से जो हमारी चर्चा हुई है, तो उस हिसाब से जो तो हमारे कर्मचारी और अधिकारी थे 2010 से पहले के अपॉइंटीज एंड प्रमोटीज, आप लेटर से आज के डेट में अगर सचिवालय में मैं अपने सीनियर्स की बात करूँ तो उन्नीस सौ छियासी सतासी के अपॉइंटीज हैं उनके लिए, और 2010 से पहले के जो हमारे जो बंधुवर हैं उनके लिए 2.59 फैक्टर जो है वो फायदेमंद है। उसमें कोई आपकी ना ये डिडक्शन है, कहीं ना कहीं बेनिफिट है। और उसके बाद आते हैं वो हमारे बंधुवर जो 2012 के बाद जो है जिनको कुछ एक प्रमोशन मिली है और 2012 में जिनके पोस्टों को जो है हाइक मिले थे, तो उन जो साथियों को, और बीच में फिर उसी दौरान एसीपीएस का भी बेनिफिट जहाँ पर लिया गया, उन जो बंधु वर्ग है उनको जो है बेनिफिट दिया जा रहा है 2.25 के हिसाब से, पर परंतु 2.25 भी उनको इन टोटो नहीं है। अगर बीच में पूरे पूरे पीरियड को अगर कैलकुलेट किया जाए तो 2.25 के अलावा तीसरा जो ऑप्शन है जो कि इस हमारी सरकार ने अभी छोड़ा है वो बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा 2015 के बाद के जो अपॉइंटीज हैं उनको पूरी तरह से, जैसा मैंने आपको पहले कहा कि उनको पूरी तरह से इनिशियल उसमें उस इनिशियल पे फिक्स किया गया है जो कि उनके पे बैंड से रेलिवेंट नहीं है। मैं मैं क्लर्क की अगर आपको बात करूँ तो क्लर्क का जो पे बैंड है वो दस हजार तीन सौ उनतालीस हजार एक सौ है। तो इतना तो आप भी आप भी इतना कवरेज कर चुके हैं, तो मीनिंग there bye कि क्लर्क को कहाँ फिक्स होना चाहिए दस हजार तीन सौ के ये इनिशियल पे, और मैट्रिक्स लेवल दस हजार तीन सौ जहाँ आता है वहां पर फिक्स होना चाहिए। अब इनको फिक्स किया गया है उनसठ सौ दस बीस हजार दो सौ के पे मैट्रिक्स पे। अब ऐसा करने से क्या हो जाता है कि आप जो है अगली प्रमोशन आपको जब तक नहीं मिलेगी तब तक आप चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी हमारे जो स्केल ले रहे हैं आप उस पे बैंड में आप होंगे। तो अब इसका जो लॉस हुआ, पहले तो होता था दो साल के राइडर, जिसकी कि ये एसोसिएशन हमेशा से भर्त्सना करती आ, आई हुई है कि दो साल का राइडर जो है बिल्कुल टोटली गलत लगाया गया था। तो अब तो आपने इसको सात साल के लिए बढ़ा दिया है इनडायरेक्टली अगर देखा जाए तो। तो ये एक बहुत बड़ी अनोमली है जिसको कि सही किया जाना जरूरी है। और जो पंजाब में पंजाब में थर्ड जो ऑप्शन थी, थर्ड ऑप्शन में जो है थोड़ी सी रिजेंटमेंट हुई थी पंजाब एम्प्लॉयज द्वारा, वो ये है कि थर्ड ऑप्शन में 113 परसेंट पर हाइक नहीं दिया जाना चाहिए था। उस दौरान 6 परसेंट और फर्दर अपने नौ एक सौ पच्चीस जो परसेंट डीए पे हाइक दिया जाना चाहिए था इकतीस दिसंबर 2015 को। तो रिजेंटमेंट पंजाब एम्प्लॉयज ने किया इस बात पे कि 113 परसेंट पे नहीं एक सौ पच्चीस परसेंट पे आप दें। और ये रिजेंटमेंट यहाँ पर इसका मिस इंटरप्रिटेशन ये कर दिया गया कि नहीं थर्ड ऑप्शन को एम्प्लॉयज मान ही नहीं रहे हैं। बिल्कुल नहीं। एक्चुअली जिनको दो ऑप्शन जो है वो सूट नहीं करते हैं, उनको जो थर्ड ऑप्शन है हमारा वो एक सौ दो हजार पंद्रह वर्ष 2015 में 113 परसेंट फिलहाल। अदरवाइज पंजाब में इसमें अभी क्योंकि आचार संहिता लग गई हुई है, एजिटेशन चले हुए हैं, तो इसको 119 से 125 करने की पूरी पंजाब हमारे साथी कर्मचारियों की पूरी कोशिश है। और हमारी तो अभी फिलहाल ये हमारी सरकार से प्रार्थना जो कि हमने अपने रिप्रेजेंटेशन में भी दिया हुआ है कि शीघ्र अतिशीघ्र जो है हिमाचल के कर्मचारियों को भी थर्ड ऑप्शन को जो है अडॉप्ट करने का टाइम दिया जाए।